Hello students and my dear friends, कैसे हैं आप सभी? आई होप सब अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में कुछ अच्छा कर रहे होंगे। काफ़ी महीने हो गए कुछ वीडियो नहीं डालें एजुकेटेड हमने, तो सोचा कि कुछ एग्ज़ाम रिलेटेड बनाया जाए। आईटीआई के एग्ज़ाम्स आने वाले हैं और तेईस नंबर से स्टार्ट हो रहे हैं लगभग। तो फिटर थ्योरी का मैं वीडियो बनाना चाह रहा था। क्या है कि स्टूडेंट लोग के पास कोई भी एक सब्जेक्ट की बुक होती है और बाकी सब्जेक्ट की बुक अरेंज करने में उनको थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो डिफरेंट टाइप ऑफ बुक्स ख़रीदने की आपको ज़रूरत नहीं है। मैं क्वेश्चंस जो आते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, <clears throat> उनके क्वेश्चंस आपको इस वीडियो के ज़रिए प्रोवाइड करवा दूँगा, जिससे कि आपकी ऐसे ही चलते फिरते वीडियो देख लेंगे तो प्रैक्टिस हो जाएगी अच्छी। तो हम स्टार्ट करते हैं, चैप्टर नंबर वन से स्टार्ट करेंगे। और ये जो बुक है आप देख रहे हैं, फिटर थ्योरी की बुक है, निमी पैटर्न पे डिपेंड आधारित है ना, बेसिक फिटर थ्योरी वाली। और इसके जो राइटर हैं वो है मिस्टर करण सिंह। करण सिंह जो है इसके राइटर हैं। रॉयल की बुक का भी अपलोड करेंगे वीडियो, पर पहले हम करण सिंह का पढ़ते हैं, है ना। <clears throat> उसके बाद रॉयल की बुक में थोड़ा लेंदी क्वेश्चन है, उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। हम हम शॉर्ट क्वेश्चन करते हैं और अपनी कमांड्स जो हैं वो अच्छी करते हैं। तो <clears throat> स्टार्ट करते हैं हम चैप्टर नंबर वन से। फर्स्ट ईयर ईयरली पैटर्न आ गया है, जैसा कि आप सबको पता है। ट्रेड परिचय, सुरक्षा एवं सावधानियाँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ने रीडिंग तो कर लिए होंगे टॉपिक वाइज सारे जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं उनकी। तो ये देखिए, ये जो इम्पोर्टेंट सिंबल्स हैं ये आपको पता होने चाहिए, है ना, कौन कौन से सिंबल हैं ये, जो पैर की सुरक्षा के लिए, हाथ की सुरक्षा के लिए। और ये ट्रायंगुलर में <clears throat> जो भी इंडिकेशंस है, वार्निंग साइंस है, है ना। ये गोल के गोल गोलाकार में जो सिंबल्स होते हैं वो कंपलसरी सिंबल होते हैं, अनिवार्य संकेत। और जो ट्रायंगुलर में होते हैं वो होते हैं आपके वार्निंग सिंबल्स, वार्निंग साइंस, है ना। ये फायर एक्सटिंग्विशर, ये सब आपने पढ़ा होगा I hope, type of fire extinguisher. हम आते हैं सीधे क्वेश्चंस पे। ये देखिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो हैं ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। <clears throat> इनकी प्रिपरेशन आपको अच्छी होनी चाहिए, नहीं तो फिर एग्ज़ाम में कंफ्यूज होते रहते हैं। शुरू करते हैं हम। पहला जो क्वेश्चन है, देखिए, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> पहला जो क्वेश्चन है आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में, वो मशीन पर कार्य करते समय अचानक मशीन पर कार्य करते समय अचानक ख़राब हो जाए तो क्या करना चाहिए? तो ऑप्शन ए है मशीन को छोड़कर भाग जाना चाहिए, ऑप्शन बी मशीन को चलती छोड़कर उच्च अधिकारी को सूचित करना चाहिए, मशीन का स्विच फ़ौरन बंद कर देना चाहिए। तो भाई देखिए ऐसा है, <clears throat> पहले सेफ्टी वाले क्वेश्चन तो दिए ही नहीं इनने, सीधे मशीन के दे दिए। कोई बात नहीं, हम यहीं से शुरू करेंगे। <clears throat> मशीन पर कार्य करते समय अचानक अगर समय अचानक मशीन ख़राब हो जाए, या मशीन ये लिखना भूल गए, प्रिंट गड़बड़ है, है ना, अचानक मशीन ख़राब हो जाए तो ना तो हमें मशीन छोड़ के भागना चाहिए, क्योंकि छोड़ के भाग गए तो फिर वो और दो तीन सात वाली मशीनों को ख़राब कर सकती है, या फिर उसके ऊपर जो माउंटिंग है वो डैमेज हो सकती है, है ना, या फिर शॉर्ट सर्किट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इसलिए मशीन छोड़कर भागना नहीं चाहिए। मशीन को चलती छोड़कर उच्च अधिकारियों को सूचित भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब तक आप सूचित करेंगे तब तक के कहीं देर ना हो जाए, वही वाली बात है। तो मशीन का स्विच, स्विच जिसे कहते हैं, जिसे मेन इमरजेंसी स्टॉप बटन भी कहते हैं, है ना, उसे मेन स्विच भी कहते हैं, उसे जो है आपका ब्रेकडाउन स्विच भी बोलते हैं, तो वो पहले बंद कर देना चाहिए। तो पहले का ऑप्शन आएगा आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो पहला ऑप्शन, चलती मशीन के गियर कभी नहीं बदलने चाहिए, मशीन का स्विच बंद करके उसे हाथ से रोकना चाहिए, आँखों की सुरक्षा के लिए चश्मे का प्रयोग करना चाहिए, या मशीन पर पड़ी चिप्स को ब्रश से साफ करना चाहिए। तो भैया इसमें कौन सा कथन गलत पूछा गया है? गलत आपके हिसाब से तो चलती मशीन की गियर कभी नहीं बदलनी चाहिए, सही है, है ना, सही बात है भाई। मशीन को स्विच बंद करके उसे हाथ से रोकना चाहिए, तो ये जो आपका बी है ये गलत है। मशीन पर की पड़ी चिप्स को ब्रश से साफ़ करना चाहिए तो सही है, आंखों की सुरक्षा के लिए चश्मे का प्रयोग करना ये भी सही है, तो आपका इसका जवाब हो जाएगा B. Mind the question, question क्या कहना चाह रहा है ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है, है ना, क्योंकि कंफ्यूज इसी में होते हैं कि क्वेश्चन कह क्या रहा है और हमने पढ़ क्या लिया और ऊपर से क्वेश्चन का आंसर लगा क्या दिया, इस बात पे ध्यान रहे, ठीक है। निम्नलिखित में से नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा चिन्ह आदेशात्मक है? आदेश, आदेशात्मक मतलब होता है जो आदेश दे रहा हो आपको कि करना है, दूर रहना है तो रहना है। ऑप्शन ए है विस्फोट का खतरा, ऑप्शन बी धूम्रपान वर्जित, सी मशीन पर गार्ड का प्रयोग करें। तो देखिए आदेशात्मक है, विस्फोट का खतरा ये भी है, ठीक है, ये तो precaution वाला हो गया कि आप कॉशन दे रहा है, आपको चेतावनी दे रहा है। धूम्रपान वर्जित है, ये भी आदेश दे रहा है। मशीन पर गार्ड का प्रयोग करें, ये भी आदेश दे रहा है। तो हमारा जो सही जवाब है मशीन पर गार्ड का प्रयोग करें, ये वाला हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि धूम्रपान वर्जित है ये भी आपका precaution वाला सिंबल है। अगर आपने धूम्रपान गलती से किया या चिंगारी वहाँ निकली तो हो सकता है ब्लास्ट हो जाए, है ना। ये भी, ये जो सिंबल हैं ये आपके चेतावनी वाले संकेत है, इसलिए सी हो जाएगा आदेशात्मक वाक्य, आदेशात्मक चिन्ह, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, निम्न में से कौन सा तत्व जिसकी उपस्थिति से आग जलती है? तो भैया कौन सा तत्व जिसमें की उपस्थिति आग जलती है? ईंधन, ईंधन की ठीक है जल सकती है। दूसरा है ताप, तीसरा ऑक्सीजन और चौथा उपरोक्त सभी। तो देखिए किसकी उपस्थिति से आग, बात उपस्थिति की हो रही है, पॉइंट पकड़ना ज़रूरी है आपका। उपस्थिति से आग जलती है तो आपको हो जाएगा ऑप्शन सी सही जवाब कि ऑक्सीजन की उपस्थिति आग जलती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, तेल से लगी आग को बुझाने के लिए इस अग्निशामक का प्रयोग करते हैं। आपने पढ़ा होगा A type fire, B type fire, C type fire और डी टाइप फायर। इसमें जो है तेल से लगी आग को बुझाने के लिए फोम फायर एक्सटिंग्विशर, पानी, सोडा एसिड एक्सटिंग्विशर, उपरोक्त सभी। तो भैया पानी का उपयोग तो करेंगे नहीं, क्योंकि तेल की आग ऐसी होती है, पानी के ऊपर भी तेल तैरती रहती है, है ना, क्योंकि तेल की है वो। सोडा एसिड एक्सटिंग्विशर की नहीं करेंगे, उपरोक्त सभी सभी में पानी भी आएगा नहीं करेंगे, इसलिए आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ए, फोम फायर एक्सटिंग्विशर। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया पाँचवें नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि बिजली से लगी आग को बुझाने का के लिए इसका प्रयोग करते हैं। तो बिजली से लगी आग को बुझाने के लिए रेत या मिट्टी, पानी और C T C fire extinguisher या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर है आपका option C, C T C fire extinguisher. रेत या मिट्टी का उपयोग नहीं करेंगे, ठीक है, ये आ, मतलब मिट्टी का तो करते ही नहीं क्योंकि रेत के साथ मिट्टी आ गई इसलिए ऑप्शन कैंसिल हो गया। पानी का तो बिल्कुल मना ही सख्त कर ही नहीं सकते। उपरोक्त सभी, ये ऑप्शन कट गया। तो इस तरीके से आप डिसाइड कर सकते हैं कि किस प्रकार आपको क्वेश्चन के सही आंसर सेलेक्ट करने हैं। सी टी सी फायर एक्सटिंग्विशर का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट आपका किसके बिना मशीन को नहीं चलाना चाहिए। तो ऑप्शन ए है आपका बिजली, ऑप्शन बी रोशनी, पूरी जानकारी या तेल। तो देखिए मशीन ज़रूरी नहीं कि आपकी बिजली वाली ही हो, मशीन मैकेनिकल भी हो सकती है, है ना। तो ये ऑप्शन तो कट गया। दूसरा है रोशनी, ठीक है, ज़रूरी है पर दस या बीस परसेंट, क्या पता वहाँ लाइट भी हो, है ना। तीसरा पूरी जानकारी, चौथा तेल। तो आपका सबसे ज़्यादा कंपलसरी आंसर आएगा सी। क्यों होगा? क्योंकि हम जब वर्कशॉप में जाते हैं तो हमें वहाँ के जो टीओ हैं या सेफ्टी precaution वाले जो टीचर हैं वो बताते हैं कि जिस चीज़ के बारे में जानकारी ना हो उसे छुएँ नहीं, उससे दूर रहें। तो ये है पूरी जानकारी वाला जवाब आपका सही। नेक्स्ट है, मशीन पर कार्य के दौरान किस प्रकार के वस्त्रों को नहीं पहनना चाहिए? ऑप्शन ए टाइट, ऑप्शन बी ढीले, ऑप्शन सी रेशमी, ऑप्शन डी सूती। तो इसमें से आपका आंसर हो जाएगा टाइट तो कंपलसरी पहनना ही ज़रूरी है, टाइट तो ठीक है। ढीले आ, ढीले हो सकता है, रेशमी, रेशमी तो, तो अलग क्वालिटी हो गई है, क्वालिटी वाली बात हो गई। सूती तो ये भी अधिकांश स्टूडेंट कंफ्यूज होंगे ढीले और सूती वस्त्रों में, तो इसका आंसर होगा ढीले, क्योंकि सूती आपने एक घड़ी पहन ली तो बच जाओगे, रेशम के पहनोगे तो भी बच सकते हो, टाइट तो पहनना है ही। ढीले इसलिए क्योंकि मशीन अगर घूमने वाली है तो आपके ढीले वस्त्र या खुले बाल या आपका कुछ भी ढीले कपड़े का अगर कपड़ा लटकता हुआ पाया गया तो क्या पता वो मशीन में आ जाए, घूमती हुई मशीन के चक में या कुछ में भी, इसलिए ढीले वस्त्र पहनना खतरनाक है। तो ऑप्शन हो गया इसका बी। नेक्स्ट है, मशीन के घूमने वाले भागों पर सदैव क्या लगा होना चाहिए? मशीन के घूमने वाले भागों पर ऑप्शन है तेल, बी ग्रीस, सी है आपका औजार, डी है आपका गार्ड। तो घूमने वाले पार्ट पर सदैव गार्ड लगा होना चाहिए, ये ऑप्शन आपको हो जाएगा सही, ठीक है।
गार्ड इसलिए क्योंकि घूमने वाले जो भी पार्ट है मशीन के, उसके आसपास जो भी चीज़ें होंगी वहाँ वो अपने तरफ खींचने की कोशिश करेगा, उड़ के चली जाए, फंस जाए तो दुर्घटना होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट आपका, कार्य के दौरान आंखों की सुरक्षा के लिए सदैव किसका प्रयोग करना चाहिए? नेक्स्ट आते हैं हम, कार्य के दौरान आंखों के लिए चश्मे का, रोशनी का, पानी का या किसी का नहीं। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा ए, क्योंकि आंखों की सुरक्षा चश्मे से पहले होगी, रोशनी पानी की बात की बात है। नेक्स्ट है, <clears throat> भारी कार्यों करते समय किस सिर पर क्या पहनना चाहिए? तो भारी कार्यों को, को करते समय सिर पर ऑप्शन ए कैप, हेलमेट, नहीं कैप, कपड़ा, हेलमेट, कुछ नहीं। तो हेलमेट ज़रूरी है, कपड़ा तो छोड़िए और कैप तो पहनते नहीं, इंडस्ट्रियल एरिया में हेलमेट ज़रूरी होता है। बिजली चले जाने पर सर्वप्रथम किसको बंद करना चाहिए? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, तो बिजली चले जाने पर सर्वप्रथम आपको ऑप्शन ए मशीन को, बी कार्य को, सी कार्यशाला को, कुछ नहीं। तो ऑब्वियसली मशीन को ही बंद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थर्टीन नंबर का, निषेधात्मक चिन्ह का क्या अर्थ होता है? तो निषेधात्मक चिन्ह का अर्थ ए यहाँ पर आना मना है, बी आग लगाना मना है, सी पानी डालना मना है, या डी यहाँ पर सख्ती से निषेध है। तो देखिए निषेधात्मक जो सीधा सीधा संबंध बता रहे हैं निषेध से, तो ऑप्शन डी हो जाएगा आपका सही आंसर। चेतावनी चिन्हों का आकार कैसा होता है? अभी मैंने बताया था दो मिनट पहले आपको, ऑप्शन ए गोल, ऑप्शन बी चौरस, ऑप्शन सी त्रिभुजाकार, ऑप्शन डी लंबा। तो भैया इसका आंसर होता है त्रिभुजाकार। चेतावनी चिन्हों का आकार त्रिभुजाकार होता है, ट्रायंगुलर शेप का होता है। नेक्स्ट आपका निषेधात्मक चिन्ह का रंग कैसा होता है? तो इसमें ऑप्शन है पीला, लाल, सफ़ेद या काला। तो देखिए क्योंकि लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है, है ना, दूर से दिख जाता है लाल रंग, इसीलिए लाल रंग का आपका निषेधात्मक चिन्ह का रंग होता है, सिंबल। नेक्स्ट, ज्वलनशील पदार्थों के जलने को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए आग लगना, ऑप्शन बी भुनना, ऑप्शन सी खराब होना, या ऑप्शन डी कुछ नहीं। <clears throat> ज्वलनशील पदार्थों को जलना ही कहेंगे और क्या कहेंगे, ऐसे ऐसे क्वेश्चन दे देते हैं, बताइए, है ना। नेक्स्ट आपका, ठोस द्रव को जब गर्म करते हैं तो वह वाष्प उत्पन्न करते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है? ए पिघलता है, बी उड़ने लगता है, सी आग लगती है, या डी वह बहने लगता है। गर्म करते हैं वाष्प उत्पन्न जिसके परिणाम स्वरूप आग लगती है ऑब्वियसली। ईंधन और ताप वह जिस जिसके कारण आग जलती है, ऑप्शन ए पानी, बी हवा, सी तेल, या डी ऑक्सीजन। तो जिसके कारण आग जलती है या जो जलने में सहायक करती है या जिसके बगैर आग नहीं जल सकती, वो है आपकी ऑक्सीजन। वैक्यूम में आप आग नहीं लगा सकते। ऑप्शन डी, बिजली की लगी आग को क्या कहते हैं? तो देखिए आपका ए है क्लास डी, बी है क्लास सी, सी है क्लास ए और ना लास्ट आंसर है आपको, लास्ट है क्लास बी। तो बिजली की जो लगी आंसर आग है उसको हम बी क्लास की फायर बोलते हैं। तेल से लगी आग को बुझाने के लिए किसका प्रयोग होता है? तेल से लगी आग को बुझाने के लिए option A soda acid extinguisher का, पानी का, हेलन एक्सटिंग्विशर का, फोम फायर एक्सटिंग्विशर का। तो भैया फोम फायर एक्सटिंग्विशर का उपयोग होता है तेल से लगी आग बुझाने के लिए। <clears throat> लकड़ी या कोयले से लगी आग को क्या कहते हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका। ए है कार्बोनेशियस फायर, बी है ऑयल फायर, सी है गैस फायर और डी है आपका कुछ नहीं। तो लकड़ी या कोयले, कोयले से जो वर्ड निकला है वो कोल निकला है। तो देखिए कार्बोनेशियस ये जो वर्ड है ये रिलेटेड टू कोल है, कोल से संबंधित है। कोल से, चारकोल से, लकड़ी से बुझे हुए लकड़ी के टुकड़ों से जैसे चारकोल बनता है उनसे संबंधित है, इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका ए कार्बोशी कार्बोनेशियस फायर। नेक्स्ट आते हैं हम, गैस से लगी आग को क्या कहते हैं? तो गैस से लगी आग को ऑप्शन ए है आपका ऑयल फायर, बी है फोम फायर, सी है कार्बोनेशियस फायर और डी है गैस फायर। तो देखिए कार्बोनेशियस फायर तो पहले से बुक होगी किसके लिए, लकड़ी कोयले के लिए, है ना। फोम फायर, फोम तो छोड़ ही दीजिए, फोम बुझाने का काम करता है, फोम फायर नहीं फार्मर लिखा है, पिंस प्रिंट है यहाँ पे देखिए, है ना। Book oil fire, oil fire बोल नहीं सकते क्योंकि गैस से लगी तो सिंपल सी बात है गैस फायर ही बोलेंगे, है ना, इसमें सोचने वाली बात ही नहीं है। ऑप्शन नंबर आपका डी, यानी ऑप्शन नंबर आपका तेईस, क्वेश्चन नंबर तेईस। डॉक्टर के आने के पहले घायल को दी गई सहायता को क्या कहते हैं? तो प्राथमिक चिकित्सा, चिकित्सा ध्यान देना कुछ नहीं, तो प्राथमिक चिकित्सा कहते हैं। अगर घायल व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत हो रही तो क्या नहीं करना चाहिए? ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है, सेफ्टी का क्वेश्चन है ये, आपको पता होना चाहिए। घायल व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत हो तो पानी नहीं दें, ठीक है, दवाई ना दें, बातें ना करें, ये तो छोड़ ही दो, दवाई ना दें, भीड़ ना करें। तो भैया हवा चाहिए उसको तो पहले तो भीड़ खाली करें ताकि वो उस खुली हवा में सांस ले सके। तो ऑप्शन हो जाएगा इसका डी। बिजली से चिपके व्यक्ति को छुड़ाने के लिए क्या करना चाहिए? बिजली से चिपके व्यक्ति को छुड़ाने के लिए लकड़ी के डंडे का प्रयोग करना चाहिए। ऑप्शन डी सही आंसर है इसका। किसी को बुलाने जाएंगे, खींचेंगे स्विच, तब तक के तो बहुत देर हो चुकी होगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, मशीन को बंद करने के बाद कभी भी मशीन को किसकी मदद से नहीं रोकना चाहिए? डंडे से, औजार से, हाथ से, झटके से। तो देखिए डंडे से आप रोकोगे तो डंडे का नुकसान होगा, औजार से रोकोगे तो औजार का नुकसान होगा, घिसा आएगा औजार, हाथ से रोकोगे तो हाथ का, और झटके से, झटके से तो रोक ही नहीं सकते, है ना। तो ऑब्वियस सी बात है डंडे का और औजार का नुकसान आप झेल सकते हो, पर हाथ का नुकसान, अगर हाथ टूट गया तो गड़बड़ हो जाएगी, है ना। इसलिए ऑप्शन हो जाएगा इसका सी। क्वेश्चन नंबर छब्बीस का आंसर हो जाएगा आपका सी, हाथ से। नेक्स्ट है, कार्य के दौरान पैरों में कौन से सुरक्षा कवच को पहनना चाहिए? तो ए है सुरक्षा जूते, बी रबड़ की चप्पल, सी मोजे जूते और डी है आपका कुछ नहीं। तो आप सोच के देखिए ज़रा कि पैरों में क्या पहना जाता है, जूते ही पहने जाते हैं वर्कशॉप में। सबसे पहली सेफ्टी तो यही बताई जाती है बच्चों को कि वर्कशॉप में बिना शूज़ की एंट्री नहीं है।
ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, अगर आँख में कुछ गिर जाए तो क्या नहीं करना चाहिए? पानी से ना धोएँ, दवाई का प्रयोग ना करें, आँख को बंद ना करें, मलना नहीं चाहिए। तो भैया डी आंसर इसका सही हो जाएगा, मलना नहीं चाहिए। पानी से धो सकते हैं, दवाई का प्रयोग कर सकते हैं और आँख को बंद आप कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, पर मलना नहीं चाहिए। ये आपका सही हो जाएगा आंसर कि मलना नहीं चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मशीन पर पड़े बुरादों को साफ़ करने के लिए किसका प्रयोग करना चाहिए? मशीन पर पड़े बुरादे को साफ़ करने के लिए कपड़े का, ब्रश, पानी का, हाथ से या क्लीनिंग ब्रश। तो ऑब्वियस सी बात है, कपड़े और पानी का आप यूज़ नहीं कर सकते मशीन पे, ना हाथ से कर सकते हैं, हाथ से करना खतरनाक है। क्लीनिंग ब्रश का उपयोग करना चाहिए, ये आंसर सही है। मशीन पर कार्य करने के दौरान किस पर ध्यान देना चाहिए? ए है कार्य पर, बी मशीन पर, सी किसी औजार पर या अन, डी है अन्य। तो आपका सबसे मुख्य काम तो यही दिख रहा है सबसे पहले, कार्य पर। मशीन पर कार्य के दौरान किस पर ध्यान देना? भैया काम पर ध्यान देना चाहिए, यहाँ वहाँ जहाँ तहाँ नहीं। मशीन पर ध्यान नहीं देना है, मशीन तो स्टेशनरी है, अपना ध्यान मशीन ठीक है वो तो चलता है, आप दे रहे हो मशीन पर ध्यान, पर कार्य पर ज़्यादा ध्यान फोकस रहना चाहिए आपका। नेक्स्ट है आपका डी, डी श्रेणी की आग किससे फैलती है? तो देखिए बिजली के उपकरण से, लकड़ी से, तेली पदार्थों से, शुष्क कागजों से। तो ये मैंने आपको बताया था अभी कि बिजली के उपकरणों को जो है वो डी की श्रेणी में रखा गया है, है ना। क्वेश्चन नंबर उन्नीस अब भी बताया था मैंने कि उन्नीस जो है आपका बिजली की लगी आपको क्या कहते हैं, ये देखिए इधर आया था तो क्लास डी फायर कहते हैं उसे, है ना। इकतीस क्वेश्चन हो गए हैं, बस थोड़े से और। नेक्स्ट आपका ए श्रेणी की आग किससे फैलती है? तो ए श्रेणी की आग जो है कपड़े से, कागज़ से, सूखी लकड़ी से या अन्य ठोस पदार्थ से। तो ये है आपका कपड़े से फैलती है कि ए श्रेणी का की आग। बी है आपका कागज़, सी है सूखी लकड़ी, डी अन्य ठोस पदार्थ। तो वो सब छोड़िए, कपड़े से लगने वाली आग को एक क्लास की श्रेणी में रखा गया है, है ना, इतना याद रखिए। नेक्स्ट है आपका फाइव एस का तात्पर्य क्या है? जो फाइव है ये आपके सेफ्टी की चीज़ें हैं, है ना। तो इसका जो ऑप्शन है, आप पहला ऑप्शन देखिए सॉर्ट सिस्टमेटिक, है ना, segregation, standardisation and sustain. B है आपका sort set shine standardisation sustain, है ना, sort sequence segregation segregation standardisation sustain. D है आपका sort set systematic standardisation and sustain. तो थर्टी थ्री का आपसे आपका आंसर हो जाएगा B, sort set shine standardisation and sustain. ये आपका फाइव वर्ड्स का, वो फाइव सेफ्टी वाला अलग चीज़ें हैं, है ना। फाइव सिस्टम का लाभ क्या है, ये आपका चौंतीस नंबर का क्वेश्चन है <clears throat> कि स्वच्छता बढ़ाना, उत्पादनता उत्पादकता बढ़ाना, उत्पादन दर बढ़ाना या उत्पादन दर बनाए रखना। तो ये वाला जो आपका फाइव एस सिस्टम है, इसमें आप स्वच्छता तो बनाए रखते हो, है ना, उत्पादन ज़रूरी होता है, उत्पादन दर और उत्पादन दर बनाए रखना, ये दो तो बात की बात है, पहले उत्पादकता बढ़ाने की बात होती है, इसलिए इसका आंसर जाएगा चौंतीस का बी।
नेक्स्ट आपका फर्स्ट एड बॉक्स समुचित ढंग से सज्जित होना चाहिए और इसे रखना चाहिए। कहाँ रखना चाहिए? महत्वपूर्ण स्थान पर, मशीनिंग क्षेत्र में, आसानी से अभिगम स्थान पर या सही स्थिति में। तो भैया सही स्थिति में नहीं भी रहा तो भी वो चलेगा, दिखेगा, पर महत्वपूर्ण स्थान पर रखोगे तो हर किसी को मिल नहीं पाएगा। मशीन क्षेत्र में रखोगे तो सब लोग आ नहीं पाते हैं। आसानी से अभिगम स्थान पे, सी सही, सही आंसर इसका, क्योंकि आसानी से सबको मिलेगा तभी तो यूज़ हो पाएगा वो। नेक्स्ट है, किस प्रकार के अग्निशामक में फोम, वाटर और ड्राई केमिकल प्रयुक्त होते हैं? तो इसका आपका ऑप्शन पहला है class B, class C, class A या क्लास ए। लो, एक जैसे आंसर, एक जैसा ऑप्शन दे दिए, यही तो होता है आपको कंफ्यूज करने के लिए। तो इसका आंसर आप सी भी लगा सकते हैं, डी भी लगा सकते हैं। यहाँ पे वैसे डी होना चाहिए था या यहाँ डी होना चाहिए, कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है इसमें, ऑप्शन सी और डी में। तो किस प्रकार के अग्निशामक फोम, वाटर और ड्राई केमिकल प्रयुक्त होते हैं? तो ये है आपका आंसर सी। जब नेक्स्ट आपका, जब करंट बहुत निचले स्तर पर होता है तो इलेक्ट्रिक शॉक का व्यक्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ए है ऑप्शन, वह अपना संतुलन खो देगा और गिरेगा। बी, संपर्क स्थान पर मामूली जलन। सी, अपना होश खो देगा। डी, त्वचा पर ज़्यादा जलन होगी। सैंतीस नंबर क्वेश्चन में आप देखिए कि वह अपना संतुलन खो देगा और गिरेगा, वो तो होगा ही होगा। संपर्क स्थान पर मामूली जलन, करंट बहुत निचले स्तर पर संतुलन खो देगा, ये बड़े स्तर पर होता है जब आपको 230 वोल्ट लगता है तब। संपर्क स्थान पर मामूली जलन, ये सही जवाब है आपका। होश नहीं खोते हैं तो जब पर जलन ज़्यादा जलन नहीं होती बिल्कुल भी। निचले स्तर पर है ना करंट, क्या पता टेस्टर शो कर भी रहा हो नहीं भी कर रहा हो, जैसे कई बार चार्जर में करंट लगता है, लाइक this. Next है आपका अड़तीस नंबर क्वेश्चन, एक ज्वलित विद्युत तार के लिए निम्न में से कौन सा अग्निशामन उचित एजेंट है? ऑप्शन ए है आपका जल, ऑप्शन बी है carbon dioxide, option C carbon tetrachloride, option D झाग। ज्वलित विद्युत तार के लिए कार्बन टेट्राक्लोराइड उचित होता है आपका सी। नेक्स्ट आपका, देखिए मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, है ना, इसलिए जल्दी क्वेश्चन खत्म भी करना है। नेक्स्ट आपका, आपको निजी सुरक्षा उपकरण प्रदान करने के लिए कौन उत्तरदायी है? ऑप्शन ए आपका मालिक, बी सुपरवाइजर, सी आपका सहकर्मी, डी आप स्वयं। तो ये आपका निजी सुरक्षा प्रदान करने के लिए उत्तरदायी आपका मालिक, आपका जो भी सुपरवाइज़र, ये भी हो सकता है, सुपरवाइज़र भी हो सकता है, मालिक भी हो सकता है, दोनों अपने आप में सही जवाब हैं। सहकर्मी नहीं हो सकता क्योंकि सहकर्मी आपका आपसे छोटी पोस्ट का भी हो सकता है, बड़ी पोस्ट का भी हो सकता है। आप स्वयं, आप स्वयं तो ड्यूटी के लिए आ रहे हैं, काम करने जा रहे हैं वहाँ पे, इसलिए आपका जो, जो भी मालिक है, हेड है, वो होता है जिम्मेदार। क्वेश्चन थोड़े से बचे हैं, दो चार पूरा कर लेते हैं। नेक्स्ट आपका, एक मशीन के चलते समय यदि कोई समस्या खड़ी होती है तो पहले क्या किया जाना चाहिए?
तो पहले आपका चिल्लाना प्रारंभ कर देना चाहिए, नहीं। बी इलेक्ट्रिक पैनल, नहीं। सी सीनियर को बुलाइए। डी सामने दिए गए लाल बटन दबाइए। तो भैया लाल बटन जैसा कि मैंने बताया था आपको कि लाल बटन जो होता है इमरजेंसी स्टॉप बटन होता है, है ना, ये सबको पता होना चाहिए, बच्चे बच्चों को पता होना चाहिए और होता भी है, तो ये आपको सबसे पहले दबा देना चाहिए। नेक्स्ट आपका निजी सुरक्षा उपकरण आवश्यक होता है तब कब होता है? ए मालिकों को चोट लग जाती है, बी कर्मचारी को चोट लग जाती है, चला गया है ना, सी है एक कर्मचारी इसके लिए पूछता है, या डी इंजीनियरिंग कार्य पद्धति प्रशासनिक नियंत्रित खतरों से बचने के लिए पर्याप्त सुरक्षा प्रदान नहीं करती। तो इसका जवाब हो जाएगा आपका डी कि इंजीनियरिंग कार्य पद्धति प्रशासनिक संयंत्र खतरों से बचने के लिए पर्याप्त सुरक्षा प्रदान नहीं करते हैं, कि निजी सुरक्षा का उपकरण आवश्यक होता है तब। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, यदि एक रोगी मुंह से फूंक मारने की उपचार की प्रतिक्रिया नहीं देता है तो प्रथम चिकित्सक को तुरंत करना चाहिए। क्या करना चाहिए? चिकित्सक सहायता करना चाहिए, टूटे हुए लिम्बों को चेक करना चाहिए, कंबल से बॉडी गर्म करना चाहिए, आँख की पलकें और पल्स को चेक करना चाहिए। तो भैया चिकित्सा सहायता करना चाहिए। वैसे इसका सही तो आंसर होना कि आँख की पलकें और पल्स को, आँख की पलकें इसमें आ गया, अगर पल्स होता तो अपन मान भी लेते, है ना, इसमें आँख की पलकें आ गया इसलिए जवाब गलत हो जाएगा। ठीक है, चिकित्सा सहायता करना चाहिए। चिकित्सक सहायता में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, वो आप अलग अलग लेवल पे रोगी की कंडीशन को देखते हुए अपना सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये था आज का हमारा पहला चैप्टर। इसमें के क्वेश्चन आपको कैसे लगे बताइएगा कमेंट्स के ज़रिए। तो मैं इस बुक के सारे क्वेश्चंस अपलोड करूँगा धीरे धीरे। ठीक है, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा आपके ट्रेड वाले जो भी साथीगण हैं उनको, फ्रेंड्स को आपके। तो इतना वीडियो बहुत है। ठीक है, गुड बाय, टेक केयर।